दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत आपके अपने YouTube channel RNS education news में। दोस्तों गुड मॉर्निंग, सुप्रभात। इस वीडियो में दो अपडेट हैं। पहला अपडेट है चिकित्सा विभाग चिकित्सा निदेशक बोनस अंक का लाभ देकर अभ्यावेदन तय करें, अभ्यावेदन तय करें। और दूसरा जो मामला है, प्रत्युत्तर भिजवाने में देरी, बीस हजार नर्सिंग ऑफिसर की पदोन्नति अटकी। गत वर्ष जनवरी में पदोन्नति होनी थी, कोर्ट ने स्थगन आदेश दिया और दस माह बाद भी नहीं दिया गया। ठीक है दोस्तों, जवाब तो पूरे मामले के यहाँ सबसे पहले देखते हैं। जीएनएम भर्ती 2013 का मामला है, पहली जो खबर है दैनिक भास्कर की। और जीएनएम भर्ती 2013 से जुड़े मामले में हाईकोर्ट ने चिकित्सा निदेशक को कहा है कि वे प्रार्थियों के अभ्यावेदन पर दो महीने में पूर्व में दिए गए निर्णय के पालन में उन्हें 10, 20, 30 बोनस अंक का लाभ देकर उसे तय करें। वहीं प्रार्थियों को भी चिकित्सा निदेशक के समकक्ष इस संबंध में अभ्यावेदन पेश करने का निर्देश दिया है। अदालत ने यह निर्देश आशीष ढाका और अन्य की याचिका पर दिया है। अधिवक्ता प्रदीप सिंह निर्वाण ने बताया कि जीएनएम भर्ती 2013 में कार्य अनुभव के लिए 10, 20, 30 और बोनस अंक देने का विवाद हुआ था, लेकिन बाद में 2022 में यह विवाद सुप्रीम कोर्ट से तय हो गया। सुप्रीम कोर्ट ने मनोज आचार्य के मामले में अभ्यर्थियों को कार्य अनुभव के 10, 20, 30 बोनस अंक देने को कहा है। इसके बाद हाईकोर्ट ने भी 2 फरवरी 2023 को शिवा खान के मामले में बोनस अंक का लाभ देते हुए नियुक्ति देने का निर्देश दिया। प्रार्थियों का मामला भी शिवा खान और अन्य अभ्यर्थियों के समान है। उन्होंने उन्होंने भी सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के निर्णय की पालन में चिकित्सा विभाग को नियुक्ति दिए जाने के लिए आवेदन दिया, लेकिन उन्हें नियुक्ति नहीं दी गई। दोस्तों आप लोगों को ध्यान होगा कि 2013 का जो भर्ती है वो 15 बोनस अंकों से तय किया गया था, 5, 10, 15 से। लेकिन बाद में ये विवाद चला सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया में, और आप लोग को याद भी होगा कुछ दिन पहले 2013 के कुछ अभ्यर्थियों को यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट से जीत मिली थी। 10, 20, 30 बोनस अंक उनके पक्ष में आए थे। और उसके बाद जैसे ही उन लोगों के पक्ष में आए मामले, तो और ये जो लोग हैं इन्होंने भी यहाँ पर हाई कोर्ट पहुँच गए, ये भी मनो-, मनोज आचार्य के मामले को लेकर कैसे। और अब इन अभ्यर्थियों को भी हाई कोर्ट ने कहा है कि भाई इनका एप्लीकेशन लीजिए आप लोग और इन्हें 10, 20, 30 बोनस अंक दीजिए, क्योंकि ये भी जो बोनस हैं के मामले हैं मनोज आचार्य के समान है। कुल मिलाकर इस बात को इतना समझ सकते हैं आप लोग शॉर्ट एंड स्वीट तरीके में कि भाई 10, 20 और 30 2013 के कुछ अभ्यर्थियों ने याचिका लगाई थी, तो इनको 10, 20, 30 बोनस अंक देकर के इनकी नियुक्ति दी जाए, क्योंकि ऐसा ही मामला जो है 2013 के मामले में सुप्रीम कोर्ट ने निर्णय दिया था कुछ अभ्यर्थियों के पक्ष में कि उनको 10, 20, 30 बोनस अंक दिया जाए, और चिकित्सा विभाग ने उस बात को माना भी और उनके नियुक्ति आदेश भी यहाँ पर जारी किए। तो ऐसे कुछ अभ्यर्थी चले गए जैसे मान लीजिए किसी के पक्ष में कोई फैसला आता है और आपका भी वैसा ही मैटर था तो आप भी चले जाएँ। तो ये 2013 का मामला है कि इनको 10 20 30 बोनस अंक दिया जाए, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट जब उस बात को सही मान चुका है तो ये हाई कोर्ट में गए सबसे पहले, क्योंकि डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट नहीं जाना चाहते थे। इसलिए हाई कोर्ट ने कहा है कि इनके बोनस अंक का लाभ दिया जाए इन्हें 10 20 30 का। तो ये है, ये 2013 का मामला है, इसका 23 से कोई लेना देना नहीं है। और दूसरी जो खबर है साथियों वो ये है कि प्रत्युत्तर भिजवाने में देरी, बीस हजार नर्सिंग ऑफिसर की पदोन्नति अटकी। गत वर्ष यानी कि पिछले साल जनवरी में डीपीसी होनी थी, प्रमोशन होने थे, कोर्ट का स्थगन आदेश आ गया और चिकित्सा विभाग ने जवाब नहीं दिया। ये यहाँ पर देख सकते हैं, बीस हजार नर्सिंग ऑफिसर की पदोन्नति पिछले दस माह से रुकी हुई है, क्योंकि विभाग द्वारा प्रत्युत्तर अब तक नहीं भेजा गया। ये आप लोग देखें, यानी कि कोर्ट ने जो स्टे किया डीपीसी जो नर्सिंग ऑफिसर की, उस डीपीसी के जवाब में चिकित्सा विभाग ने अभी कुछ भी नहीं बताया कोर्ट को। और जब तक कोर्ट में आप लोग जवाब पेश नहीं करेंगे तो कोर्ट किस तरीके से वो स्थगन जो आदेश है, जो स्टे है, वो किस तरीके से हटाए। तो ये देख सकते हैं, राजस्थान राज्य कर्मचारी महासंघ के प्रदेश अध्यक्ष अरविंद व्यास और जिला अध्यक्ष अनिल पांडा ने बताया कि 23 जनवरी 2023 को चिकित्सा और स्वास्थ्य विभाग द्वारा पदोन्नति जारी की गई, जिस पर न्यायालय द्वारा स्थगन आदेश जारी किया गया और उक्त न्यायालय में प्रकरण में 10 माह से लंबित है। ऐसे में नर्सिंग कर्मियों को पदोन्नति का लाभ नहीं मिल रहा है। अब इन्होंने कहा है कि भाई समुचित जो जवाब है वो दिया जाना चाहिए और चिकित्सा विभाग को निर्देशित करवाते हुए इस स्थगन आदेश समाप्त किए जाने की मांग की है। तो ये देख सकते हैं किस तरीके की लापरवाही है कि कोर्ट ने जो स्टे किया नर्सिंग ऑफिसर की डीपीसी को, उसके बाद चिकित्सा विभाग की जिम्मेदारी बनती थी कि वो जवाब पेश करे कोर्ट में, उस स्टे को हटवाए। लेकिन यहाँ पर अंधेर नगरी चौपट राजा वाली कहानी है। दस महीने बाद भी नर्सिंग ऑफिसर की जो डीपीसी थी, जो प्रमोशन थे, उस पर स्टे लगा हुआ है, लेकिन चिकित्सा विभाग ने अब तक इसमें कोई प्रत्युत्तर यानी कि जवाब माननीय हाईकोर्ट को नहीं दिया है और इस वजह से डीपीसी अटकी हुई है। जैसे डीपीसी क्लियर हो तो जो पद हैं वो भी रिक्त माने जाएँगे, क्योंकि नर्सिंग ऑफिसर अगले स्केल पर चले जाएँगे, अगली पदोन्नति उन्हें मिल जाएगी, तो ये पद भी खाली होंगे, जिससे युवाओं को भर्ती के लिए पद भी मिल सकते हैं, क्योंकि नई भर्ती हो सकती है। अब ये जो सत्तासी सौ पचास की चल रही है, इसमें तो एक भी पद नहीं बढ़ेगा, ठीक है। किसी के मन में इस खबर को देखने के बाद एक ख्याल आ जाए कि भाई ये डीपीसी हो जाए तो और पद मिल जाए, आप कुछ भी नहीं मिलने वाला, चाहे डीपीसी हो या नहीं हो, तो ये बात तो तय है।
लेकिन फिर भी अगर ये डीपीसी कंप्लीट होती है तो इतने ही पद जो है नर्सिंग ऑफिसर के रिक्त माने जाएंगे, ठीक है। तो उन पदों को रिक्त पद जो माने जाएंगे उन पदों पर नई भर्ती की जा सकती है। तो ये पूरी खबर है साथियों, दोनों ही खबरें हम आपको बता दी हैं। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। ये जानकारी आप हमारे टेलीग्राम चैनल से भी ले सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया। जय हिंद दोस्तों, जय भारत।